हेलो स्टूडेंट, मैं आपकी teacher Vandana Bharti, class twelfth commerce, subject business का चैप्टर नंबर नाइन, व्यवसाय प्रबंध, अर्थ, प्रकृति, उद्देश्य, क्षेत्र तथा महत्व। तो इसमें चैप्टर में हमने आपको व्यवसाय की परिभाषा तथा अर्थ तथा प्रबंध की परिभाषा और अर्थ के बारे में पढ़ा चुके हैं, एवं व्यवसायिक प्रबंध का अर्थ एवं परिभाषा और उसके लक्षण और उद्देश्यों के बारे में हम बता चुके हैं। आज हम आप लोगों को व्यवसाय प्रबंध का क्षेत्र बताने जा रहे हैं। तो स्टूडेंट, जो व्यवसाय प्रबंध का क्षेत्र है वो निम्नलिखित को इस क्षेत्र में सम्मिलित किया जाता है। पहला आपका है प्रबंध की प्रकृति या स्वभाव, नेचर ऑफ मैनेजमेंट। दूसरा है आपका प्रबंध की विषय सामग्री, सब्जेक्ट मैटर ऑफ मैनेजमेंट। तीसरा है आपका प्रबंध की सीमाएँ, लिमिटेशन ऑफ मैनेजमेंट। आज हम आपको जो है नेचर ऑफ मैनेजमेंट यानी कि प्रबंध की प्रकृति या स्वभाव के बारे में बताएँगे। तो प्रकृति या स्वभाव जो है प्रबंध की जो है वो जो है प्रबंध की प्रकृति को निम्नलिखित रूपों में समझा जा सकता है। जैसे कि मान लीजिए एक प्रबंध एक सतत प्रक्रिया है, प्रबंध एक सार्वभौमिक क्रिया है, प्रबंध एक सामूहिक क्रिया है आदि विभिन्न टॉपिकों के जरिए हम आपको प्रबंध की प्रकृति एवं स्वभाव के बारे में बताएँगे। तो सबसे पहला आपका है प्रबंध एक प्रक्रिया है, मैनेजमेंट इज़ अ प्रोसेस। तो प्रबंध एक विशिष्ट प्रक्रिया है। प्रबंध की प्रक्रिया में नियोजन, संगठन, अभिप्रेरण, नेतृत्व तथा नियंत्रण करना आदि बातें सम्मिलित होती हैं, जो संस्था के सभी अन्य साधनों का उपयोग करते हुए पूर्व निर्धारित लक्ष्यों को प्राप्त करती हैं। प्रबंध एक प्रक्रिया है, ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि कोई भी कार्य करने से पहले हमें उसके बारे में प्लानिंग करना आवश्यक होता है, उसके आगे के स्टेप्स को पहले से ही जान लेना ज़रूरी होता है। दूसरा पॉइंट आपका है प्रबंध एक सार्वभौमिक क्रिया है। तो प्रबंध में एक सार्वभौमिक क्रिया है तो प्रबंध का महत्व सर्वव्यापी है। इसका अभिप्राय यह है कि प्रबंध के सामान्य सिद्धांत धार्मिक, राजनैतिक तथा अन्य सभी क्षेत्रों में लागू हैं। कोई भी संस्था जिसका उद्देश्य सामूहिक प्रयत्नों के द्वारा उद्देश्यों को प्राप्त करना हो या लाभ प्राप्त करना हो तो इन लक्ष्यों को बिना नियोजन, निर्देशन, समन्वय तथा नियंत्रण आदि के प्राप्त नहीं कर सकती है। तो प्रबंध का उद्देश्य सामूहिक प्रयत्नों को इस प्रकार नियोजित व नियंत्रित करना है कि कम से कम लागत में अधिक से अधिक लाभ प्राप्त किया जा सके। तो यह आपका प्रबंध की प्रकृति या स्वभाव है।